आज कृष्ण जन्माष्टमी का दिन है और भगवान श्री कृष्ण का विशेष दिन है। जन्माष्टमी के दिन अगर तुलसी माँ को छूकर तीन बार ये शब्द बोल देते हैं तो आप जो मांगोगे पूरी हो जाएगी। आप एक बार करके ज़रूर देखें। दोस्तों, अगर आपके घर में पैसा आता है, टिकता नहीं है, गरीबी बनी रहती है, गृह क्लेश होता है या फिर जीवन में किसी न किसी प्रकार की परेशानी आती रहती है, तो हम आपको खास मंत्र बताने जा रहे हैं। यदि आप कृष्ण जन्माष्टमी के दिन तुलसी जी के पूजन के दौरान ये कर लेते हैं तो कुछ ही दिन में आपका जो परेशानी है वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगेगा। आपके घर के ऊपर लक्ष्मी जी की भी कृपा बनी रहेगी। दोस्तों, मैं आप लोग को ये मंत्र बताने जा रही हूँ। सबसे पहले हम तुलसी माँ का पूजन जैसे करते हैं, हमेशा दिन में, सुबह में जब भी करते हैं तो पहले हम उनका पूजन कर लेंगे विधि पूर्वक। उनको सिंदूर और हल्दी ज़रूर चढ़ाएं, क्योंकि तुलसी माँ को सिंदूर और हल्दी बहुत ही प्रिय है, उनको ज़रूर चढ़ाने चाहिए। जब उनका हम पूजन कर लेंगे तो फिर हम तुलसी जी का माला लेकर इस मंत्र को ग्यारह बार नहीं हो सके तो तीन बार बोलेंगे। हमें भगवान के ऊपर श्रद्धा हमेशा बनाकर रखना चाहिए, विश्वास रखना चाहिए। भगवान की सच्चे भक्ति से सब कुछ संभव है। कहते हैं ना, भक्ति में है शक्ति। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। चलिए वो मंत्र मैं आप लोग को बता रही हूँ जो जन्माष्टमी के दिन आप लोग तुलसी माँ के पूजन के दौरान ज़रूर करें। तो मंत्र आप ध्यान से सुने। आप तुलसी जी की माला को लेकर कर सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो उनको दोनों हाथ जोड़कर भी आप ये मंत्र बोल सकते हैं। सच्चे मन से इस मंत्र का जाप करें। तो मंत्र ये है, महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्य वर्धनी आदि वयादि हरण नित्यम तुलसी त्वमेव नमस्तुते। मैं एक बार फिर से आप लोग को बता रही हूँ, महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्य वर्धनी आदि वयादि हरण नित्यम तुलसी त्वमेव नमस्तुते। तो इस मंत्र को आप तीन बार ग्यारह बार जरूर जाप करें जन्माष्टमी के दिन और आपको फल शीघ्र मिलेगा। तो मन में श्रद्धा रख के आप ये ज़रूर करें और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब।